हाई फ्रेंड्स असलाम आलेकुम वेल्कम बैक टो माई चानल खाना पाकाना आज हम बनाने वाले भूहती जटपट और बहुती टेस्टी चिकन यहां पर आज यहां पर चिकन बनाने वाले है इसके अंदर हम मैगी का चिकन कुप से यूज़ करके बहुती यमी और टेस्टी बनाने वाले जिसके ले मैंने एक चमच तेल ले ले लिए तेल अची तरीके से गरम हो ग्या था इसमें हमने द्यूप प्यास को जो घू इक्तर चौप कर लिए ते उसे अच्ही तरीक के से गोल्डन ब्राउन कर लिया और इसमें हमने से भून जाए अधर कलसुन का पेश टामाटर और प्यास के साथ में तो अभी हम इसमें मसाला एड़ करते हैं आदा चमच हल्दी पाउडर और एक चमच लालमिट पाउडर आप टेस्ट के साब से तीका कम्या जादा कर सकते हैं तो यह अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तो यह देखिए यहां पर यह हलका हलका जब पक रहा है तो हम नहीं आप थोड़ा से ढख कर इसे और पका लिए थे आदे से एक मिनट तक और इसके पर हलकीती तरी आ गई है और यहाँ पर अभी हम मसाला एड़ करें चिकन मसाला एड़ करेंगे एक चमच यह ऑप्शनल है अगर आप चाहो तो दालिएगा टेस्ट के साब से तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक चमच दाली और उसके बाद में मैंने यहाँ पर चिकन एड़ कर दी जैसा कि यहाँ पर हाफ और नमक दाल कर भी इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और इसमें हम पानी आड़ कर देते मैं आपर एक कप पानी आड़ करूंगे और इसे अच्छी तरीके से चला लेते मिक्स कर लेते और इसे ढख कर तीन से चार मिट के लिए पका लेंगे तो यहाँ पर देखिए आज हम यहाँ पर मैगी का चिकन क्यूब से यह यूज करने वाले हैं जिसे कि जो चिकन की रेसिपी इसे बहुत यमी और टेस्टी बनती है तो यहाँ पर देखिए इसके अंदर कुछ इस तरीके के पैकेट्स होते जो आप सिंगल टाइम पर सिंगल यूज कर सकते हैं जैसा कि हाफ कीजी के साब से एक पैकेट्स तो यहाँ पर मैंने यह एक पैकेट्स निकाल लिए इस तर पर एक बावल में और यहाँ पर जैसा कि 5 मिनट हो चुके है तो यह जो चिकन है अच्छी तरीके से पग गया है तो यहाँ पर हम लास्ट में इसमें यह जो चिकन क्यूब से यह इसमें आड करते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं और इसमें उपर से थोड़ा से हरादनिया मिक्स करेंगे